हाई गाईस आपके अपने योटूब चैनल डिजिटल देव मैं आपका स्वागत है फ्रेंस दोस्तों जो आज की वीडियो वनाए गई है मेरे द्वारा यहाँ डिमांड पर बनाए गई है फ्रेंस जी हाँ दोस्तों कई सारे भाईयों का यहाँ फ्रशन था कि भाई 2021 में क्य क्या होंगी योकिता और साइव say अमर इससे रिलेटिट कॉशन भी पूछे गए थे सब ज्यादा कौशन उमर से रिलेटिट थे और साइवांस आज की वीडियो के आंसर देनी माला हूं फ्रेंस वीडियो स्टार्ट करते हैं लेकिन से पहले यादी आपने उत्राखन सिलभ रहने वाला है 2021 में तो उसे भी आप वाच कर लिजेगा और साथ साथ 2009 में जो प्रिवियस पेपर हुआ था उत्राघंड प्लिस कॉंस्टेबल का उसे भी वाच नहीं किया है आपने तो उसे भी वाच कर लिजेगा तो फ्रेंज आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं लेटर्स्ट जानकारियां समय समय पर पाने के लिए मेरे की यूट्यूब चैनल डिजिटल वेग भी में को तस्क्राइब करें और सपास नहीं बैर आइकन को भी प्रेस करें जब्दी मेरी मेरी जुडिया कि आपको तो फ्रेंज सबसे पहले हम यह बात कर लेते हैं कि तो उत से की न्यूजपेपर में बताया गया है कि उत्राकन सरकार सूबे में करिब 1900 कॉंस्टिवल पदों पर भरती करने जा रही है समाचा सुत्रों की अनुसार उत्राकन प्लिस विभाग में आरक्सी सिपाई यानि कॉंस्टिवल पदों पर सेथी भरती मार्च महा में सुरू हो ओंगी जी मार्च महा में आऊट होनी वाला उत्राकंड पुलीस भरती का नोटिफिकेशन सरकार ने इस भरती वाली है उसमें महिलाओं का परंदेट बठाने का निननली आगया है जो जो कि महिलाओं के लिए प्लस पॉइंट है जैसे कि न्यूस्पेपर में बताया गया जैसे कि यहां पर आप देख रहे हैं कि स्थानीन न्यूस्पेपर कि एक कटिंग की जिसमें बताया उत्राखंड में पुलिस के भरतिया होंगी मार्च महोंगी और इसमें टोटल पद बताए गया फ्रेंस सिपाई पुलिस के वहाँ 1900 है और साथ साथ इसमें जो हैड कॉंश्टेपल के पद रखे गए हैं वहाँ 700 रखे गए हैं और उपनिरक्षा के 60 पद रखे गए हैं जी हा सी कराएगा कॉंश्टेबल पतों पर भरती जी हाँ प्रेंस जो इस बार भरती कराए जाएंगे वह उत्राखंड आधिनरस्त सेवा चैन आयोग द्वारा ही कराए जाएंगी तो जैसे कि आप न्यूजफेपर के कटिंग के माध्यम से भी देख रहे हैं कि आधिनरस्त सेवा चैन आयोग से पुलिस भरती की तैयारी जी हाँ फ्रेंस इस बार जो भरती होंगी वह आधिनरस्त सेवा चैन आयोग द्वारा ही कराए जाएंगी गाइस अब बात करते हैं कि उत्राखंड पुलिस कॉंस्टेपल में यती भरती होना चाहते हैं आप 2021 में तो इसके लिए आपके पास क्या-क्या पातरताएं होनी चाहिए क्या-क्या माब डंड होनी चाहिए संपूर जान कर देखी गा तो फ्रेंस सबसे पहले हम जानेंगे कि साक्षिनिक आहारता यानी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जी हाँ फ्रेंस तो सबसे पहले अभ्यारती को उत्राखंड विद्याली सिक्षा परिशद रामनगर नैनित्वाल द्वारान मानी इंटरमेडियर अध्वा समक्स परिक्षा उत्तिर होनी चाहिए यानी कि बारवी पास होना चाहिए जी हाँ फ्रेंस बारवी पास ही अपलाई कर सकते हैं इसके लिए नेक्ट देखेंगे फ्रेंस आयुसीमा जो कि बहुत ही मेन है दिनांग एक जनवरी 2020 को आवे तक की जो न्यूनतम उम्र होनी चाहिए वह 18 वर्स होनी चाहिए 18 वर्स लेकर अध अब च्क कर सकते हैं तो फ्रेंस आप बात करते हैं राश्ट ये तो अभ्यारती भारती होने के सांसाथ उसे उत्राखंड का मौल निवासी होना चाहिए जिया फ्रेंस अब बात करते हैं कि चैन परिक्रिया इसमें किस बेस पर होनी वाला है तो फ्रेंस इस उत्राखन पुलिस कॉंस्टेबल या आरक्षन भरती 2021 के लिए अभ्यार्थी का चयन सारिक मानक टेस्ट यानि PST सारिक दक्सता परिक्ष टेस्ट और लेखित परिक्षा के आधार पर ही किया जाएगा जी हाँ फ्रेंस तीन चरण आपको पार करने होंगे सबसे पहले PST क्रॉस करना होगा उसके बाद PET उसके बाद रिटन एक्जाम क्वालिफाई करना होगा जी हाँ फ्रेंस उसके बाद ही आपका सिलाक्षन हो जाएगा अब बात करते हैं आवेदन सुल्क की तो सभी आवेदकों को निर्धारित आवेदन सुल्क का भुकतान ऑनलाइन मूर में करना होगा और ऑनलाइन सुल्क अभी तक बताये नहीं गया है ऑफिसियल पर तो जैसे ही बताये जाता है तो इस समनुद वीडियो में अपने इस च साइट है उत्तराखंड पुलिसुक.gov.in इस वेबशाट पर जाकर आप आउनलाइन आवेदन कर सकते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैसे ही नोटिफिकेशन आउट होता है उत्तराखंड पुलिस का तो आपको जल्दी इससे सम इस वीडियो मिल जाएगा तो उस चैनल को सब्सक्राइब करें